गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे कि MP PAT में यदि आपका सिलेक्शन हो गया है तो आपको कॉलेज जाकर कितनी फीस पेड करना होगा। मतलब आपने अभी पाँच हज़ार फीस दे चुका होगा, ठीक है। सभी बच्चों ने अभी कितनी फीस जमा कर चुके होंगे, पाँच हज़ार फीस दे चुके होंगे, ठीक है, और कॉलेज आपने ले चुका होगा। तो आप देखिए बच्चों, फ्री सीट वालों को कितनी फीस लगेगी, लगभग लगभग लग रही है दस हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये। ये फीस आपको कहाँ लगना है बच्चों, कॉलेज जाकर देना होगा। ये फीस कहाँ देना पड़ेगा बच्चों, आपको कॉलेज जाकर पेड करना होगा। ये टोटल है, ये कौन सी फीस है बच्चों, ये टोटल फीस है, मतलब जिसमें से आपने पाँच हज़ार क्या कर चुका है, दे चुका है। पाँच हज़ार फीस क्या कर चुका है बच्चों, आपने दे चुका है, मतलब आपको पाँच हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये और लगेंगे। पाँच हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये आपको और कॉलेज में जाकर देना होगा। पाँच हज़ार आपने अभी दे चुका है, पाँच हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये कॉलेज जाकर आपको देना पड़ेगा। मतलब यदि आप फ्री सीट लिए हैं तो आपको दस हज़ार सात सौ अठहत्तर रुपये ही लगेंगे। अब यदि आपने पेमेंट शीट लिए हैं, ठीक है, फीस ऑफ पेमेंट शीट, यदि पेमेंट शीट लिए हैं तो आपने पेमेंट शीट के लिए भी कितना दे चुका है, पाँच हज़ार रुपये दे चुका है। अब आपको कितने रुपए और देना है, बीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये देना है। कितने रुपए देना है बच्चों, बीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये आपको और देना है। आप ये सारी फीस देख लीजिए। जो पेमेंट शीट वाले बच्चे होते हैं उनको ट्यूशन फीस सिर्फ पाँच सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये लगती है, ठीक है। और वहीं पर यदि हम देखा जाए तो उसका चार गुना कहाँ लग जाता है आपको, ठीक है, आ, पेमेंट शीट में लग जाता। तो जिन बच्चों ने पेमेंट शीट लिए थे उनको पच्चीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये टोटल लगेगा। टोटल मतलब जो उनने पाँच हज़ार दे चुके हैं उसको कम कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जिन बच्चों को अभी आज जाना है, बारह तारीख से पहले पहले आपको वो कॉलेज लेना होगा, चाहे आप अपग्रेड कराना चाहते हो, चाहे आप कोई दूसरा कॉलेज लेना चाहते हैं, या आप वही कॉलेज लेना चाहते हैं, लेकिन आप आज हो गई है कितनी तारीख बच्चों, आज हो गई है दस तारीख और ग्यारह और बारह, ये तीन डेट में ही आपको वो कॉलेज जाकर ये बची हुई फीस जो है वो पेड करना पड़ेगा सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ में। तो आप ध्यान से देख लीजिएगा, जो स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप के दायरे में आते हैं उनको, ठीक है, उनको भी क्या लगेगी, फीस देनी होगी। फीस तो सभी को देनी होगी, याद रखिएगा बच्चों, ये सारी फीस देनी होगी। अब वो फीस किस किस बात की ले रहे हैं, इनरोलमेंट फीस ले रहे हैं, उसके बाद में आपको देखो आ, ठीक है, कौशल मनी के नाम पे जो ले लिया जाता है वो ले रहा है, कौशल मनी लाइब्रेरी की ले रहे हैं, कॉलेज की ले रहे हैं, आइडेंटिटी कार्ड के लिए पैंसठ रुपये ले रहे हैं आपको, ठीक है, कृषि विजय के लिए ले रहे हैं, कॉलेज मैगजीन के लिए ले रहे हैं, स्टूडेंट, ठीक है, एड फाउंड के लिए ले रहे हैं, ठीक है, उसके बाद में ट्यूशन फीस ले रहे हैं, मेडिकल फीस ले रहे हैं, स्पोर्ट्स एंड कल्चर फीस ले रहे हैं, ठीक है, कोर्स, ठीक है, करिकुलम के लिए ले रहे हैं, एग्जामिनेशन फीस ले रहे हैं, उसके बाद में कॉलेज, ठीक है, एमाइलाइजेशन के लिए ले रहे हैं, लाइब्रेरी की फ़ीस ले रहे हैं, ठीक है, लेबोरेटरी फीस ले रहे हैं, लाइब्रेरी फीस ले रहे हैं, डिग्री के लिए ले रहे हैं, डिग्री भी आपको जो मिलेगी पाँच सौ रुपये में, मतलब वहीं से मिल जाएगी। इंश्योरेंस का फीस है, एकेडमिक रूल एंड रेगुलेशन के लिए ले रहे हैं, रेड क्रॉस कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए ले रहे हैं, और कॉस्ट ऑफ एप्लीकेशन मतलब जो नॉर्मल, ठीक है, आपकी एप्लीकेशन वगैरह में जो अपडेट किया जाएगा बार बार वो उसके लिए ले रहे हैं। तो ये सारी चीज़ों की फ़ीस मिला के आपकी कितनी हो रही है, फ्री सीट वालों की दस हज़ार सात सौ अठहत्तर हो रही है और पेमेंट सीट वालों की कितनी हो रही है, पच्चीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये हो रही है। तो ये फ़ीस आप बिल्कुल कलेक्शन करके घर में रखें, पेरेंट्स को साथ में लेके जाएँ, फ़ीस पेड करें और उसका ठीक है आप रिसीव ले लें। अब इसकी बात करेंगे कि डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से थे, तो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको कल ही बता दिया था, एक बार फिर से देखिएगा। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको कितने लगेंगे बच्चों, चार सेट लगेंगे। कितने सेट लगने वाले हैं बच्चों, चार सेट लगने वाले हैं। चार सेट सारे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जिनमें से ओरिजिनल ये तीन डॉक्यू, चार डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, एट नाइन टेन और ये इलेवन नंबर का, ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल लगेंगे। चाहे आपने बीच में क्या कर चुका होगा, आईटीआई कर चुका होगा, या फिर आपने बीए कर लिया होगा, या कोई और अदर कोर्स कर, कर लिए होंगे, या आप बीएससी प्राइवेट करने लगे थे, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको ये चार डॉक्यूमेंट्स बनवाना है, चाहे वो कॉलेज से बनवाओ, चाहे जो स्कूल के रखे हुए हैं बारहवीं पास वाले बच्चों के, वो ये आपको क्या लगेंगे बच्चों, ओरिजिनल लगेंगे। अब रंगीन कौन कौन से लग रहे हैं, तो रंगीन भी चार डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। इन चार डॉक्यूमेंट्स को रंगीन करवाना है। कौन कौन सा, दसवीं की अंकसूची लगेगी, बारहवीं की मतलब सॉरी पीएटी की जो आपकी अंकसूची आई है वो दसवीं की बारहवीं की, ये अंकसूची आपको क्या लगेगी, ओरिजिनल लगेगी। साथ ही साथ में आपको जाति प्रमाण पत्र, यदि आप S T S C O B C के हैं तो जाति प्रमाण पत्र आपको कलर लगेगा। बाकी सबके चार चार सेट करवाना है। कितने सेट करवाना है, चार चार सेट फोटो कॉपी करा के रखना है। एक सेट ऑलरेडी आपके पास में होगा, मैंने बोला था, उसी का आप जेरोक्स करा लीजिएगा, ठीक है, तीन सेट और करा लीजिएगा, तो हो गए आपके टोटल चार सेट, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप संभाल के रखिएगा बच्चों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और किसी भी प्रकार की और कोई डाउट्स जाए, अपग्रेड का भी फिलहाल कोई ऑप्शन नहीं है। अपग्रेड का ऑप्शन जब भी आएगा तो आपको बता दिया जाएगा बच्चों, ठीक है। वो बारह तारीख के बाद ही अपग्रेड का ऑप्शन आएगा। अभी आप जो कॉलेज में है उसी कॉलेज को जाकर ले लें। अब जिनके आईडी पासवर्ड से नहीं खुल रहे हैं बच्चों, उसके लिए भी मैं बता दूं, ठीक है, उसको थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पर जाकर क्या करना था, आ, अपना रोल नंबर से चेक करना था आईडी पासवर्ड डाल के। तो नहीं यदि होता होगा तो आप बता सकते हैं, आ, हम लोग आपकी कोई हेल्प कर सकते हैं तो बिल्कुल करेंगे बच्चों। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें। ओके बच्चों, मिलते हैं नए नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.